तिर्भूत MLC देवेश चंदर ठाकुर वैसाली जिले के जन्दाहा में चक पत्य पहुच भारत चीन के सैनिक के बीच हुए हिंसर जड़क में शहीद जैक किशोर सिंग के परिजनों से मुलाकात की तथा उन्हें संतावना दी जन्हदा पहुच MLC देवेश चंदर ठाकुर सरप्रथन शहीद जैक किशोर को 17 सुवन अर्पित किया उसके बाद शहीद जैक इशोर के पिता भाई और मा से मिले जिसके बाद शहीद के घर हो रहे कर्मकांड का जायजा लिया इस दोरान उन्होंने शहीद के परिवार को दी जा रही सरकारी मदद के लिए मौजूदा सरकार को धन्यवाद भी दिया देखिए हाजीपूर से से 24 लाइब के लिए समवाद दाता सिधार्ट के साथ प्रशान्थ कुमार की रिपोर्ट किसी भी शहीद को छोटा नहीं कहा जा सकता और इस बार तो सब नौजवान बच्चे जो 20 साल से 24 साल तक का उमर रहा होगा ऐसे बच्चे रोए सब लोगों ने अपनी शहादत दी है अस्तमस्ता हो इसके बड़ी शहादत हो नहीं सकती और इसलिए हम लोग सब इनके शहादत को सलाम करने आए हैं सम्बान करने आए हैं हाँ हमने देखा है मैं धन्यवाद देता हूँ मुकमंतरी को मानने उप मुकमंतरी को कि उन्हों ने मानने उप मुकमंतरी आये थे जो सरकार के तरफ से जो भी देना था राशी चेक उन्होंने दिया है और एक बहुत बड़ी घोशना माननी मुक्वंदरी ने की थी कि सभी शहीदों के परिवार में से किसी एक को सरकारी नोकरी दी जाएगा यह वियार सरकार में पहली बार किया है इसके लिए मैं सरकार को माननी मुक्वंदरी को बहुत बहुत धने बाद देता हूँ हाँ बिल्कुल संतुश ने देखिए याद कीजिए नए नहीं बहुत अब ऐसा है कि ऐसे लोगों के लिए आप जतना ज्यादा कीजिए वो कम ही होगा लेकिन सरकारी नौकरी मिल गई केंदर सरकार से जो राशी मिलती है वो भी परयाप्त होता है बिहार सरकार ने भी 25-30 लाग रुपए दिये हैं बिहार सरकार ने भोशना किया है कि स्टेडियम बनेगा यहाँ पर जो मैदान है जंदाहा में वो बनाने की गोशना की है तो हम समस्ते हैं हम लोग आधाई तो हैं और इसको दोरा करेंगए तो क्या गाओं के दिकास के लिए भी सहादत देना होगा तुकी तो नहीं ऐसा है कि किसी के पास किसी सरकार के पास पूरे देश में दुनिया में राज्य में असीमित साधन नहीं रहता है यहाँ पर सिनमा हॉल क्यों नहीं होना चाहिए, स्पोर्ट स्टेडियम क्यों नहीं होना चाहिए, यहाँ पर एक युनिवर्सिटी क्यों नहीं होना चाहिए गाउ में, होना चाहिए कि नहीं, लेकिन क्या यह संभव है प्रत्य गाउ में युनिवर्सिटी हो जाए, नहीं हो जब शहादत देते हैं तो बाकी लोगों को भी प्रेडित करने के लिए प्रेड़ना देने के लिए और उनके परिजनों को ये विश्वास दिलाने के लिए कि इनका शहादत व्यर्थ नहीं गया इन्होंने अगर देश के लिए इतनी बड़ी शहादत दी अपनी कुर्बानी दी, सरवच वलीदाद दिया, तो सरकार ने और जंता ने और आम पुरे समाज ने मिलके उनके याद को हमेशा के लिए बरकरार रखने के लिए भी काम किया है. मैं तो संतोष्ट वो जो काम हुआ है उनके लिए, उनके शहादद, उनके यादगार में जो काम हुए मैं उसे संदोश्टू